हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel fit ITI पे। और आज यहां पे हम लोग बात करने वाले हैं railway में जो technician की वैकेंसी आती है लोको पायलट के साथ, यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट के साथ में technician की वैकेंसी आती है, जिसमें welder ट्रेड की बहुत सारी वैकेंसीज रहती हैं। ये मान के चलिए कि आप एक एक जोन में एक एक हज़ार वैकेंसी रहती है, ठीक है। तो कम से कम दस से बारह हज़ार वैकेंसी तो welder की थी पिछली बार, ये आप क्लियर मान के चलिए। welder के साथ में कुछ पोस्ट मिक्स होती हैं, वो सारी इंक्लूड करके मैं बता रहा हूं। यहाँ पे जो आज हम लोग देखने वाले हैं वो क्या देखेंगे कि इसके पहले 2018 में जो एग्जाम हुआ था, जो नोटिफिकेशन आया था, उसमें सिर्फ welder ट्रेड की जोन वाइज हर जोन में, जैसे वो कोलकाता में हो गया और उसके बाद आपके चेन्नई हो गया, बेंगलोर हो गया, पटना हो गया, इलाहाबाद हो गया, बिलासपुर हो गया, हर जोन में कितनी कट ऑफ welder की किस पोस्ट की गई थी, इसके बारे में आज आप लोग यहाँ पे जानेंगे, ठीक है। इससे आपको ये अंदाजा होगा कि आपको किस बेस पे कितना इंपॉर्टेंट आपका क्या सेक्शन रहने वाला है और कितनी आपको मेहनत करनी पड़ेगी, जिससे कि आपको जो है आराम से एक technician, आप technician की जॉब ले पाएँ। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है सामने मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे आ, क्या था 2018 का कट ऑफ, ठीक है। तो कट ऑफ के बारे में हम लोग देखेंगे। 2018 में जो है इसकी नोटिफिकेशन निकला था, 19-20 तक इसका जो है प्रोसेस पूरा चला था। सिर्फ welder के बारे में बात करेंगे, अगर आप लोग किसी अदर ट्रेड से हैं तो आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं अदर ट्रेड की भी बनाने की कोशिश करूंगा। चलिए, तो यहाँ पे हम लोग क्या देखेंगे, आरआरबी सिर्फ technician की कट ऑफ देखेंगे, क्योंकि लोको पायलट के लिए welder के बच्चे जो है वो एलिजिबल नहीं है। क्लियर है क्या? कोई दिक्कत होगी कभी भी तो आप लोग कमेंट करिएगा। RRB technician की welder की कितनी पोस्ट थी, पोस्ट वाइज पहले हम देखेंगे। जैसे हम लोग देखेंगे कोलकाता, अगर ठीक है, अगर हम लोग कोलकाता देखते हैं तो कोलकाता में सबसे पहले हम देखेंगे कि welder की कितनी वैकेंसी थी। मान के चलिए welder की कोलकाता में कितनी थी, 500 वैकेंसी थी, ठीक है। तो अब उस 500 वैकेंसी पे कितनी कट ऑफ गई थी, ऐसे हम लोग देखेंगे, ठीक है। बहुत तरीके से, बहुत बेहतरीन तरीके से देखेंगे, तो वीडियो को एकदम लास्ट तक देखिएगा। हर जोन का कंपैरिजन आपको मिलेगा, तब आपको एक आंकड़ा हो पाएगा कि किस जोन में आपको welder ट्रेड से अप्लाई करना है और कितनी मेहनत करनी पड़ेगी, हाईएस्ट जो है कितना तक जा सकता है किसी भी जोन में। क्लियर? चलिए, सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, आरआरबी चेन्नई का देखेंगे। railway भर्ती बोर्ड, railway रिक्रूटमेंट बोर्ड है, चेन्नई में है ये। इसमें आप देखेंगे तो welder की, प्योर welder की बात है, और भी welder की पोस्ट आती है जिसमें fitter और साथ में टर्नर, मशीनिस्ट, ये सारे एक साथ अप्लाई करते हैं, लेकिन उसकी कट ऑफ बहुत जाती है। लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्योर welder की अगर बात करें तो यहाँ पे जो आपको पोस्ट दिख रही है टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है, ठीक है। ये टोटल पोस्ट इतनी है, क्लियर है। ये इतनी पोस्ट जो है आपको टोटल है इधर वाली। ये है आपका जनरल का यानी कि अनरिजर्व का, ये है आपका ओबीसी का, ठीक है, और ए ये है आपका एससी का, और ये है आपका एसटी का, ठीक है। ऐसे ही आपको कट ऑफ भी मिलेगी, ठीक है। कट ऑफ आपको कैसे मिल पाएगी, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको जनरल का मिलेगा, ओबीसी का, एससी का और एसटी का। क्लियर है? तो ध्यान से देखते रहिएगा। यहाँ पे technician grade three welder engineering works में मिला था आ, साउथ रीजन में। यहाँ पे जो वैकेंसी थी टोटल 21 वैकेंसी थी।
उसके बाद mechanical प्रोडक्शन यूनिट में टोटल 41 वैकेंसी थी, उसके बाद टोटल 40 33 वैकेंसी थी और 225 वैकेंसी वर्कशॉप में थी, ठीक है, mechanical डिपार्टमेंट है इसका और एस एंड टी, ठीक है, सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन में जो है आपकी फाइव पोस्ट थी। तो इतना नंबर ऑफ टोटल वैकेंसी थी टोटल, और इसमें जो है कितना कट ऑफ गई थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, यानी कि रिटर्न आपका जो एग्जाम हुआ था उसकी कट ऑफ कितनी थी डियर, उसकी कट ऑफ थी आपकी 41, 41, 39 और 46, यानी कि 41, 41, 39 और 46। क्लियर है क्या? इतनी चीजें यहाँ पे आप कट ऑफ देख सकते हैं। ये जनरल का हो गया आपका, ये जनरल की कट ऑफ है, इधर वाली कट ऑफ जो है वो ओबीसी की है और ये एससी और ये एसटी, ठीक है। वीडियो को रोक के अच्छे से आप लोग देख सकते हैं कभी भी। उसके बाद अब हम लोग, अब ये आप देखेंगे कि इतनी कम कट ऑफ क्यों गई है, welder की कट ऑफ इतनी कम क्यों गई है। आप लोग देखते हैं कि लोको पायलट हो गया और ट्रेड हो गया, उनकी पैंसठ, छाछठ, सत्तर तक लोगों का भी नहीं हो पाता है। तो अभी हम बताएंगे कि क्यों कम गई है और कहाँ पे लोग, ऐसा नहीं कि इतनी कम गई है तो आपका आसानी से हो जाएगा, अभी बहुत मुश्किलें हैं, अभी आप ध्यान से देखिएगा। उसके बाद हम लोग आते हैं आरआरबी बेंगलोर पर। तो आरआरबी बेंगलोर में आप देखेंगे तो यहाँ पे technician welder ब्रिज में आप देखेंगे प्रोडक्शन यूनिट वर्क्स हो गया, प्रोडक्शन यूनिट हो गया और वर्कशॉप हो गया। इतनी सारी डिवीजन में, इतनी सारे डिपार्टमेंट में आपकी जो है निकली हुई थी। यहाँ पे टोटल वैकेंसी जो थी आठ, एक, फिफ्टीन, थ्री और ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, एट, वन, फिफ्टीन, थ्री और ट्वेंटी सिक्स, ये टोटल वैकेंसी, टोटल इतनी वैकेंसी आरआरबी बंगलौर में थी। कोई भी कहीं भी भर सकता है, ठीक है, कोई कहीं का भी बच्चा है, अगर मैं इलाहाबाद का हूँ तो मैं बंगलौर भर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप कट ऑफ क्या देखेंगे, यहाँ पे आप कट ऑफ देखेंगे थर्टी सेवन है, point six one, thirty point zero, thirty nine point three nine, thirty three, यहाँ पे आप देखेंगे forty eight, forty five, forty two, ठीक है, जनरल ओबीसी कैटेगरी के हिसाब से, क्लियर है। जिसकी वैकेंसी नहीं थी वहां पे डैश है, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग क्या देखेंगे, आगे देख लेते हैं आरआरबी पटना का। ये railway रिक्रूटमेंट बोर्ड पटना है। यहाँ पे आप देखेंगे ये technician ग्रेड थ्री welder यहाँ पे कट ऑफ ऊपर लगी हुई। पहले सबसे पहले हम पोस्ट देख लेते हैं। तो पटना में बहुत सारी पोस्ट निकली हुई थी। यहाँ पे आप देखेंगे थर्टी वन पोस्ट है, फिर टू पोस्ट है, टोटल की बात है कंप्लीट। यहाँ पे आप अलग अलग कैटेगरी वाइज बांटेंगे तो अलग अलग आपका निकलेगा, ठीक है। फिर टू है, फिर सिक्सटीन है, फिर थ्री है आपका, फिर एट है, ठीक है। तो इतनी वैकेंसी आपकी जो है निकली हुई थी टोटल welder की, सिर्फ welder की। इसके अलावा भी welder के साथ मिक्स और वैकेंसी निकलती है। तो इसका कट ऑफ आप देख सकते हैं चौवालीस हो गया, इकतालीस हो गया, अड़तालीस हो गया, ठीक है। यहाँ का एज कंपेयर टू अदर जगह पे पटना का थोड़ा सा ज़्यादा है। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं railway welder की तो आपको हमारा बैच जस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। अभी हमारा बैच चल रहा है, लाइव है। इसमें आपको मिलेगा क्या, लाइव क्लासेस मिलेंगे, टेस्ट सीरीज मिलेंगी, साथ में क्लास नोट्स की पीडीएफ मिलेगी। यूट्यूब पे आप इसका हमारा डेमो डला हुआ है, प्लेलिस्ट में जाएंगे, TRISHUL BATCH आप लोग देखेंगे और ये डेफिनेटली आपको सिलेक्शन देगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे इसकी फीस है 599 है, अभी डिस्काउंट चल रहा है 10% का। तो जैसा ही आप ये वीडियो देखें आप जल्दी से जल्दी कोर्स में एनरोल कर लें। इसकी वैलिडिटी जो है वो अप्रॉक्स टू ईयर तक रहेगी, ठीक है, दो साल तक रहेगी, लगभग एग्जाम तक आपकी रहेगी। इसमें आपको ट्रेड थ्योरी की क्लास मैं लाइव पढ़ाऊंगा, साथ में बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग की क्लास करवाऊंगा मैं। जो पढ़ाया जाएगा उसका आपको पीडीएफ नोट्स कॉपी पे लिखा हुआ हैंड रिटन नोट्स मिलेगा, उसको आप कभी भी पढ़ सकते हैं एक बार में, ठीक है। तो आपको क्लास नोट्स की पीडीएफ मिलेगी, ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस वीडियो मिलेगा और साथ में ई बुक मिलेगी 3000 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की, जो welder के प्रीवियस ईयर ओरिजिनल पेपर रहेंगे, ठीक है। ओरिजिनल पेपर कहीं पे मिलते नहीं हैं। मैंने बहुत सारे पेपर railway जो 2018 का पेपर था तीन चार सेट, वो भी हमने इकट्ठा करके एक ई बुक बनाया है। इसके साथ में और आपको क्या मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगी। टेस्ट सीरीज क्या मिलेगी, वहां पे आप welder की टेस्ट सीरीज मिलेगी, उसमें आप जो है 20 आपको मिनी टेस्ट मिलेगी, ठीक है, और साथ में आपको फाइव फुल टेस्ट मिलेगा। क्लियर है। यहाँ पे आप अपनी रैंक वगैरह सब कुछ चेक कर सकते हैं। इतना सारा चीज आपको दिया जा रहा है इतने कम फीस में। उसके बाद आगे हम लोग देख लेते हैं आरआरबी मुजफ्फरपुर। आरआरबी मुजफ्फरपुर का देखेंगे तो यहाँ पे जो वैकेंसी थी टोटल फोर और फिफ्टीन, यानी कि पंद्रह चार उन्नीस वैकेंसी टोटल थी आरआरबी मुजफ्फरपुर में welder ट्रेड की। जैसा कि welder ट्रेड में बच्चे कम होते हैं, लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पे no eligible candidate, no eligible candidate, NEC का मतलब है कि कोई बच्चा मिला ही नहीं इनको भर्ती करने के लिए welder से। ऐसा क्यों? क्योंकि जो technician का पेपर होता है उसमें एक पार्ट बी और पार्ट ए सेकेंड सीबीटी में होता है। उस पार्ट बी को बच्चा क्वालिफाई नहीं कर पाता है और आप पार्ट बी यानी कि ट्रेड जो मैं पढ़ाता हूं, अगर आप उसकी एग्जाम को उसके पास नहीं कर पाते हो, क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, तो आप जो है पार्ट ए में हंड्रेड नंबर लाइए, कोई मतलब नहीं निकलने वाला है। और हर बार बच्चों के साथ यही होता है। तो इसलिए ट्रेड पे बहुत बढ़िया से फोकस करिए। बाकी आपका ट्रेड अगर निकल जाता है तो आपका थोड़ा सा भी मार्क्स अगर हो जाता है, अगर आप पास कर लेते हैं चालीस पैंतालीस नंबर, ये नॉर्मलाइज स्कोर है, ध्यान दीजिएगा, ये तिरपन नंबर कट ऑफ गई है तो इसका मतलब है कि इस बच्चे का चालीस बयालीस नंबर के आसपास रहा होगा, ठीक है, ये मैं आपको बता रहा हूं। तो ट्रेड जो है फेल हो जाते हैं बच्चे जिनको लगता है कि बस पास ही तो करना है, बहुत मुश्किल है, होते नहीं है, ठीक है। बहुत सारे उदाहरण, बहुत सारे बच्चे अभी हमारे बैच ज्वाइन कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि सर पिछली बार हमारा इसी वजह से रुका था। साथ में आरआरबी भोपाल हो गया। आरआरबी भोपाल के बारे में अगर हम लोग देखें तो technician WELDER यहाँ पे आप देखेंगे टोटल 11 पोस्ट, 21 पोस्ट और 44 पोस्ट, टोटल गिन लेंगे आप कितनी पोस्ट है। इसकी अगर कट ऑफ के बारे में हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे कितना है, 50 है, छियालीस है, 45 है। क्यों इतनी कम कट ऑफ जा रही है? क्योंकि welder ट्रेड के बच्चे टेक्निकल वाला एग्जाम पास ही नहीं कर पाते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद आरआरबी कोलकाता सबसे बेस्ट जोन है, यहाँ पे आपको जो है बहुत सारे जो है वैकेंसीज आपको निकल के आती हैं welder ट्रेड के लिए। यहाँ पे आप देखेंगे टोटल कितने हैं, 222 वैकेंसी ये हो गई, ये वर्कशॉप की 21 वैकेंसी ये हो गई, 13 वैकेंसी ये हो गई, 22 वैकेंसी ये हो गई, 8 ये हो गई, 6 ये हो गई। तो टोटल इतनी वैकेंसी निकली हुई है। कैटेगरी वाइज आप देखेंगे जनरल ओबीसी का तो आपको डाटा मिल जाएगा। इसकी कट ऑफ आप देखेंगे यहाँ पे देख रहे हैं एनईसी, कोई लड़का इनको मिला ही नहीं, कोई बच्चा इनको मिला ही नहीं जो ट्रेड क्वालिफाई कर पाया हो। बहुत टफ होता है ट्रेड, बहुत आसान नहीं होता है। ट्रेड आएगा क्योंकि आपको ट्रेड की क्षमता का आकलन इसमें किया जाता है, इसीलिए अलग से railway ने जो है वो welder के क्वेश्चन पूछना स्टार्ट कर दिए हैं। पहले मिक्स होता था तो सब लोग पास हो जाते थे, तो यहाँ पे बच्चे पास नहीं कर पाए हैं, वैकेंसी खाली हो जाएगी, तो आपको पार्ट बी पास करना ही करना पड़ेगा। इसकी कट ऑफ के बारे में अगर मैं बात करूं तो 40 गई है, 40 गई है, 64, 51, 42, ये पोस्ट वाइज है। इसका मतलब है कि आप जब अप्लाई करेंगे तो सभी पोस्ट पे आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो आपका कोई ना कोई, अगर किसी बच्चे का इक्यावन नंबर नहीं है तो जिसकी कट ऑफ इक्यावन गई है वो उसको नहीं मिलके 40 वाला मिल जाएगा, है ना। तो 40 के ऊपर यानी कि आप इस जोन में सिलेक्ट हो जाते, ठीक है। चलिए मुंबई की बात करें, मुंबई में बहुत सारी वैकेंसी है। <clears throat> मुंबई में आप देखें अगर वैकेंसी तो ये नाइन वैकेंसी, ये टू, ये नाइन, ये ट्वेंटी फाइव, ये थ्री, ये टू, ये फाइव, ये ट्वेंटी फाइव, ये ट्वेल्व, ठीक है। इतनी सारी वैकेंसीज थी। इनकी कट ऑफ के बारे में बात करें तो 44, 41, 50, 40, 61, 49, 43, 83, ये सारी कट ऑफ गई हैं, ठीक है। देखिए आप 83 गई हुई है इसकी, ठीक है, क्योंकि सब बच्चे बच्चों ने जो है इसी को अप्लाई किया होगा फर्स्ट नंबर पे। तो हमारा एप्लीकेशन आप अभी डाउनलोड कर सकते हैं और उस एप्लीकेशन से जा कर के कोर्स डाउनलोड करें, ज्वाइन करें और पढ़ें। कोई दिक्कत हो तो आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिया जा रहा है seven eight double zero three six six zero two one, इस पे आप लोग जो है वो व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। व्हाट्सएप पे आपको हेल्प कर दिया जाएगा, इंपॉर्टेंट हो तो आप कॉल भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करें अगले जोन की तो वो है आरआरबी इलाहाबाद। आरआरबी इलाहाबाद में आप देखेंगे तो यहाँ पे वैकेंसी जो आपको दिख रही है वो है दो, नौ, तेरह, पाँच, नौ और चौंसठ, यानी कि इतनी वैकेंसी प्योर welder की थी, ठीक है। इसकी कट ऑफ कितनी गई थी, 57, 43, 44, 50 और 41। इसका मतलब है कि अगर कोई बच्चा 41, 42 मार्क्स भी लाता था तो उसका सिलेक्शन जो है उस समय हो गया था। वो अलग बात है कि 57 वाले पोस्ट उसको नहीं मिली थी, बेसिक सी बात है इतनी, ठीक है। उसके बाद आरआरबी चंडीगढ़ की हम लोग बात करें, जो जोन छूट जाता है आप लोग कमेंट करेंगे, उसका मैं जो है आपको प्रोवाइड करा दूंगा। चंडीगढ़ में देखेंगे तो ये 10 हो गया, 1 हो गया, 43 हो गया, 47 हो गया, 1 हो गया, ये सारी पोस्ट है welder की, इतनी पोस्ट निकली हुई है। इनके कट ऑफ के बारे में बात करें तो 40 हो गया, 55 हो गया, 40 हो गया, 47 हो गया और 74, ठीक है। ये आप देखेंगे एसएनटी जो है इसमें एक वैकेंसी थी, एकदम सिर्फ एक वैकेंसी थी, तो सबसे हाईएस्ट जो बच्चा मार्क्स लाया था 74 उसको मिला, ठीक है।
चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं आरआरबी बिलासपुर का। बिलासपुर में आप देखेंगे तो फाइव, टू और वन इतनी वैकेंसी थी, ठीक है, प्योर welder की। इसके अलावा welder की और भी वैकेंसी रहती है, मिक्स रहती है। इसमें आप कट ऑफ देखेंगे तो 55, 48 और 59, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे आरआरबी मालदा। आरआरबी मालदा की अगर बात करें तो यहाँ पे 22, 16, 29 और 6 यहाँ पे अच्छी वैकेंसी थी और इसकी कट ऑफ भी वैकेंसी के अनुसार ज़्यादा गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे 44, 48, 51, 40 और 53 ये आपकी कट ऑफ गई थी जनरल की। ओबीसी की आप इधर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है आपकी कट ऑफ है जोन वाइज। तो आ, आपको कैसा लगा ये हमारा एनालिसिस? मैंने बहुत ही सारा नोटिफिकेशन से कट कर करके उसके बाद रिजल्ट सारे डाउनलोड करके इसको जो है छांट के आपके सामने मैंने लाया है। इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो वो एप्लीकेशन पर मैं डाल दूंगा, साथ में डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, ठीक है, वहाँ से आप जो है कर सकते हैं। बाकी कोर्स आपको ज्वाइन करना हो हमारा, वहाँ से आप पढ़िए, कहीं से भी आप पढ़िए, कोई ये नहीं है कि आप हमसे ही पढ़िए, कहीं से भी पढ़िए आप, लेकिन ट्रेड पे बहुत ही ज़्यादा आपको फोकस करने की ज़रूरत है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.